नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका Desi Bharat के इस महामंच पर। आज फिर एक बार मैं हाजिर हूं सुपरस्टार Khesari Lal Yadav की अपकमिंग फिल्म विधाता की कुछ अपडेट लेकर के। जैसा कि आप, मैं, हम सभी असमंजस की स्थिति में थे, हमेशा ही हम इस बात का इंतजार करते थे कि आखिर वो दिन कब आएगा जब सुपरस्टार अ, Khesari Lal Yadav जी विधाता फिल्म की शूटिंग शुरू करेंगे। कब आखिर विधाता फिल्म के लिए, अ, Khesari Lal Yadav डेट देंगे। तो मैं अब इसी खबर पर अपडेट लेके हाजिर हो गया हूं। सबसे पहले मैं आपको तस्वीर दिखा देना चाहता हूं। ये देखिए, एक तस्वीर ये कल से ही बड़ी ही तेजी से वायरल हुई है। इस तस्वीर में हम देख पा रहे हैं सुपरस्टार Khesari Lal Yadav जी के साथ PradeepKSharma प्रोड्यूसर साहब को। PradeepKSharma जिन्होंने लिट्टी चीक, लिट्टी चोखा और आशिकी जैसी फिल्मों का निर्माण किया। PradeepKSharma की ये तस्वीर कल से ही बड़ी तेजी से वायरल हो रही है। साथ ही साथ एक फोटो और भी है, ये देखिए, PradeepKSharma जी सुपरस्टार Khesari Lal Yadav जी के साथ। जी हां, अब मैं आपको यहां पर बता देना चाहता हूं कि दोस्तों कल ही PradeepKSharma जी की मुलाकात दिल्ली में Khesari Lal Yadav जी से हुई, जहां पर Khesari Lal Yadav जी इस समय सन ऑफ बिहार फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं। सन ऑफ बिहार फिल्म जिसमें Khesari Lal Yadav जी के अपोजिट मनी भट्टाचार्य और रक्षा गुप्ता दो हीरोइनें हैं। वहां पर घंटों बातचीत हुई है Khesari Lal Yadav जी के साथ PradeepKSharma जी की, और जो चीजें बाहर निकलकर उभर कर आई है वो ये कि दिल्ली में सन ऑफ बिहार की शूटिंग के बाद Khesari Lal Yadav जी जल्द से जल्द मुंबई आएंगे, मुंबई आकर विधाता फिल्म की स्क्रिप्ट को फाइनल करेंगे और फिर डेट देंगे और फिर कहानी शूटिंग शुरू हो जाएगी। आपको ये भी बता दें कि Khesari Lal Yadav जी के अपोजिट इस फिल्म में Akshara Singh है। और दोस्तों बहुत ही जबरदस्त कहानी विधाता फिल्म की है। भोजपुरी में एक बहुत ही ऐतिहासिक कहानी होने वाली है। जी हां, जो खबर अंदरूनी हमें पता चल पाई है, विधाता फिल्म एक किन्नरों पे बेस कहानी है। जी हां, किन्नरों की कहानी है विधाता फिल्म। और Akshara Singh Khesari Lal Yadav जी के अलावा LaxmiNarayan Tripathi जो किन्नर समाज के चेयरमैन हैं, प्रेसिडेंट हेड हैं, वो भी इस फिल्म में अहम किरदार निभाते आएंगे। साथ ही साथ सिर्फ LaxmiNarayan Tripathi ही नहीं बल्कि LaxmiNarayan Tripathi अपनी पूरी टीम के साथ इस फिल्म में एक्टिंग करते हुए नजर आएंगे, चूंकि किन्नर पर बेस ये पूरी की पूरी कहानी है। और भी क्या ताजा अपडेट होगी हम आपको बताएंगे अपने अगले वीडियो में। लेकिन दोस्तों बहुत बड़ा ब्लास्ट इस फिल्म के साथ फिर एक बार PradeepKSharma करने के लिए तैयार है। लिट्टी चोखा ब्लॉकबस्टर फिल्म गई है, आशिकी फिल्म का ट्रेलर जबरदस्त है, रिलीज को है, और अब विधाता। खास बात यह है कि इन तीनों ही फिल्मों का डायरेक्शन पराग पाटिल साहब ने किया है, जिन्हें पराग पाटिल स्टाइल सिनेमा के तौर पर जाना जाता है। बने रहे हमारे साथ।